हेलो फ्रेंड्स, Eva rasoii में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Red Sauce Pasta की रेसिपी। इसे आज हम बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बनाएंगे, जिससे ये आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए अब हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए मैंने लिया है pasta. यहाँ पर मैंने लगभग दो कप लिए हैं। मैं यहाँ पर पैनी पैनी pasta का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई सी भी शेप का पास्ते का यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसे बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पे पैन लिया है। पैन में मैंने तीन से चार कप पानी डाले हैं। पानी को हम अच्छे से गर्म करेंगे। अब इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच रिफाइंड ऑयल और एक चम्मच मैं डालूंगी नमक। और अब इसमें मैं डालूंगी pasta. Pasta डालने के बाद इसे मैं इसमें अच्छे से इस तरह से मिक्स करूंगी। इसे हमने छः से सात मिनट तक बॉईल करना है। इसे हम ढककर रख देंगे। इसमें हमने रिफाइंड ऑयल इसलिए डाला है ताकि हमारा pasta आपस में चिपके ना। दो से तीन मिनट के बाद हम ढक्कन को उठा के देखेंगे और ये देखिए हमारा pasta अभी थोड़ा कच्चा है। इसे हम और पकने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा pasta बॉयल हो रहा है तब तक हम रेड सॉस तैयार करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है। इसमें मैं डालूंगी रिफाइंड ऑयल के दो चम्मच। इसे मैं अच्छे से गर्म करूंगी। हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच जीरा और साथ में मैं ऐड करूंगी एक कटोरी बारीक कटा हुआ प्याज। फिर हम दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद प्याज को हमने ज़्यादा नहीं पकाना है। इसे हमने गोल्डन पिंक कलर होने तक पकाना है। इसे हमें लगातार इस तरह ही चलाते रहना है ताकि हमारा प्याज नीचे ना लग जाए। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम पर ही रखना है। और आप देख सकते हैं हमारा प्याज थोड़ा सा पक गया है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक। यहाँ पे मैंने एक टुकड़ा डाला है अदरक का। इसे मैंने ग्रेट किया हुआ है। इसे मैं प्याज के साथ अच्छे से इस तरह से मिक्स करूँगी और लगातार चलाती रहूँगी। और ये देखिए हमारा प्याज और अदरक लगभग पक गया है। इसे हमने ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें मैं डालूंगी टमाटर की प्योरी। यहाँ पर मैंने डाले हैं चार से पाँच टमाटर। फिर मैं प्याज और टमाटर को अच्छे से मिक्स करूंगी। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम पर ही रखना है ताकि हमारा टमाटर अच्छे से पक जाए। इसे पकाते हुए मुझे दो मिनट हो गए हैं। अब इसमें मैं ऐड करूँगी pasta मसाला। ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है। इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। फिर इसे भी मैं इसके साथ अच्छे से मिक्स करूँगी।
और अब मैं इसमें डालूँगी सफोला की तंदूरी मेयोनीज़ लगभग दो चम्मच। इसे भी हम इसके साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसे मैं इसके साथ अच्छे से मिक्स करूँगी। अब इसमें मैं ऐड करूँगी मसाले। सबसे पहले मैं डालूँगी हाफ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ चम्मच मैं डालूँगी नमक और हाफ़ चम्मच मैं डालूँगी काली मिर्ची पाउडर। फिर इन तीनों मसालों को मैं इसमें अच्छे से मिक्स करूँगी। नमक इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें मैं ऐड करूँगी ऑर्गेनो। यहाँ पे मैंने एक छोटा पैकेट लिया है, इसमें मैंने पूरा डाला है। और साथ में मैं ऐड करूँगी चिली फ्लेक्स। अगर आप ये बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। फिर इन दोनों को भी मैं इसमें अच्छे से मिक्स करूँगी और थोड़ी देर के लिए इसे पकने देंगी ताकि ये सारे मसाले अच्छे से पक जाए। आप इसका कलर देख सकते हैं कितना ही अच्छा आया है। इसे हम दो से तीन मिनट के लिए इस तरह ही पकने देंगे। गैस की फ्लेम को हमने लो पर ही रखना है। दूसरी साइड हमारा pasta कितने अच्छे से बॉईल हो गया है। इसे मैंने पानी से निकाल कर छन्नी में छान लिया था और इसे अब हम डालेंगे पैन में। इधर हमारी ग्रेवी भी एकदम से पक गई है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी हमारा pasta. अब इसे हम रेड सॉस के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हमने हल्के हाथों से मिक्स करना है ताकि हमारा सारा pasta अच्छे से रेड सॉस से कोट हो जाए और टूटे भी ना। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमने इसे मिक्स किया है हल्के हाथों से। इसे हमने थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देना है, दो से तीन मिनट के लिए। और दो से तीन मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं हमारा pasta बनकर एकदम से रेडी है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है। अब हम गैस की फ्लेम को करेंगे बंद और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे प्लेट पे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसे हमने बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बनाया है, जिसे ये आपके बच्चों और फैमिली मेंबर्स को बहुत ही पसंद आएगा। तो आप भी मेरे स्टेप्स को फॉलो करते हुए एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं। ये रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो हम फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी और एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.